नीटू सिकरवार बोले कि बीजेपी में बगावत गद्दारों के आने से हुई है। कैबिनेट मंत्री के क्षेत्र में रोज हो रही हैं घटनाएँ, पुलिस नहीं कर रही कार्यवाही। खबर करहल से है, जहाँ कल करहल में कांग्रेस के उपचुनाव सभा की तैयारियों को लेकर कांग्रेस नेता सत्यपाल उर्फ नीटू सिकरवार दो दिन से करहल प्रवास पर हैं। आज नीटू सिकरवार ने fast samachar मंच पर आगामी उपचुनाव की रूपरेखा को लेकर चर्चा की। साथ ही कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए रामनिवास रावत पर भी तंज कसते हुए कहा कि इस क्षेत्र से कैबिनेट मंत्री बनने के बाद क्षेत्र का सूखा तो समाप्त नहीं हुआ, बल्कि अपराध बढ़ गए हैं। पीड़ित लोगों की रिपोर्ट तक थानों में नहीं लिखी जा रही है और कहा कि आज जो बीजेपी की असली कार्यकर्ताओं की हालत है और जो सदियों से बीजेपी के नेता रहे हैं, उनकी एकाएक बगावत की वजह भी रामनिवास रावत हैं, जो ऐन वक्त पर कांग्रेस को धोखा देकर बीजेपी में शामिल हो गए थे। ऐसे गद्दारों की वजह से बीजेपी अपना साम्राज्य खड़ा नहीं कर पाएगी, जल्दी बिखर जाएगी। बीजेपी ने दल बदल प्रक्रिया को खेल बना दिया है और दल बदलवाने के लिए नेताओं की समिति भी गठित कर रखी है। सुनिए और क्या बोले नीटू सिकरवार, fast samachar से संवाददाता अमित कुमार श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
आज हमारे साथ मौजूद हैं जो लोकसभा के चर्चित प्रत्याशी थे, जो पूरे प्रदेश में जिनकी चर्चाएँ थी, नीटू सिकरवार जी, जो कल जो आयोजन होने वाला है, जहाँ जो कांग्रेस के जो दिग्गज विधायक हैं और जो नेता कल यहाँ आने वाले हैं उपचुनाव की तैयारियों को लेकर, इनसे मिलकर जानेंगे क्या तैयारियाँ हैं। जी भाई साहब, क्या कुछ तैयारियाँ चल रही हैं? आप दो दिन से यहीं कराल प्रवास पर हो।
देखिए, कांग्रेस के विधायक रामनिवास रावत जी के इस्तीफे के बाद चुनावी तैयारियों को लेकर और विजयपुर के लोगों का धन्यवाद देने के लिए ये सभा का आयोजन किया जा रहा है। और इसमें डॉक्टर गोविंद सिंह जी, आदरणीय अशोक सिंह जी, पूर्व मंत्री आदरणीय लाखन सिंह यादव जी, आदरणीय जयवर्धन जी, आदरणीय दिनेश गुर्जर जी, ऐसे तमाम लोग इस कार्यक्रम में रहने वाले हैं। और चुनाव की तैयारियों को ले लेकर भी एक इस प्रकार की सभा का आयोजन किया जा रहा है।
एक तरफ भाई साहब आप तैयारियाँ कर रहे हैं चुनाव की, दूसरी तरफ आप देख रहे हैं दो तीन दिनों से बीजेपी में कुछ भूचाल सा आ गया है, उन्हीं के बड़े बड़े लीडर पार्टी छोड़ने की बातें कर रहे हैं। किस किस तरह देख रहे हैं चुनाव से पहले ये बगावत?
देखिए, पार्टी छोड़ने का और बगावत करने का ये सिलसिला इसलिए मुझे लगता है कि होने वाला है कि चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ने एक गिरोह बनाकर, मैं तो गिरोह ही कहूँगा क्योंकि इससे पहले कभी राजनीति में ऐसा होता नहीं था कि दल बदल कराने के लिए, हजारों लोगों को दल बदल कराने के लिए, कांग्रेस के लोगों पर दबाव डालने के लिए एक कमेटी बनाई गई, जिसमें डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी, संजय पाठक जी जैसे तमाम लोग थे जो प्रदेश में सक्रिय हुए कि कैसे कांग्रेस के नेताओं को तोड़ा जाए, खरीदा जाए, उन पर दबाव डाला जाए। मुझे लगता है कि जब इस प्रकार की प्रवृत्ति पनपेगी तो जो मूल कार्यकर्ता होगा उस मूल कार्यकर्ता के मन में हीन भावना आना स्वाभाविक है। और मुझे लगता है कि मूल जो कार्यकर्ता है आज भी भारतीय जनता पार्टी का, वो इस बात को कतई स्वीकार नहीं करेगा कि जिन लोगों ने गद्दारी की हो, हो सकता है वो एक सीट जीत गए हों, मुरैना श्योपुर की लोकसभा की सीट जीत गए हों, लेकिन मूल कार्यकर्ता जो है वो आज भी इस बात को लेकर निराश है कि गद्दार गद्दारी जिसने अपनी पार्टी से की, जिसने अपनी मातृ पार्टी से गद्दारी की, दल बदल करना एक अलग प्रक्रिया है, लेकिन गद्दारी कर कर पार्टी के साथ और चुनाव में इस प्रकार का माहौल खड़ा कर देना, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का मूल कार्यकर्ता इस बात को स्वीकार करने वाला नहीं है। और अभी तो कम बगावत हुई है, आप देख लेना और आगे की स्थिति क्या होने वाली है।
अभी भाई साहब आप जिस जगह प्रवास पर हैं, यहाँ कल दो दिन तीन दिन पहले एक घटना हुई, एक युवक यहाँ से गायब है, श्योपुर से वो गया था किसी निजी कार्य से, तब से गायब है। पुलिस उसमें काम नहीं कर रही है, लोग धरना देने तक तैयार हैं। किस तरह देख रहे हैं एक मंत्री का ये क्षेत्र है?
देखिए, जब रामनिवास जी को मंत्री बनाया गया तो मैंने देखा फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों ने बधाई दी कि लंबे कालखंड के बाद यहाँ उनको मंत्री बनाया गया है और श्योपुर और विजयपुर का सूखा खत्म हो गया। मुझे लगता है कि इस प्रकार से सूखा खत्म हुआ है कि लोग त्राही त्राही माम करने लगे हैं। एक ओझा परिवार का बच्चा अभी गायब हुआ है, अभी विजयपुर की एक घटना है, कुछ लोगों ने एक जगह जाके तोड़फोड़ की, मारपीट की, एक बेटी के साथ बलात्कार हुआ और लोग रिपोर्ट तक के लिए तरस रहे हैं। मुझे लगता है कि इस प्रकार का अगर सुशासन भारतीय जनता then, पार्टी देने वाली है तो इस सुशासन के जो सुशासन की बात करने वाली भारतीय जनता पार्टी है, वो मैं कड़े शब्दों में इसकी निंदा करता हूँ।
किस तरह देखते हैं भाई साहब, जिन जो आपके हार की मुख्य वजह रहे, क्या मानते हो कौन मुख्य वजह आपकी राय इस विधानसभा में? यहाँ पिछड़े नहीं तो आप जहाँ तक है सब जगह से आगे थे, किसको मानते हैं?
देखिए, <laughs> भगवान राम के ज़माने से जिन विभीषणों की चर्चा होती है, हालांकि विभीषण का जो पात्र है उस सतयुग के ज़माने में लोग उसको गलत नहीं मान, लेकिन आज भी कोई व्यक्ति अपने परिवार के लोगों का, लोग और बच्चों का नाम विभीषण नहीं रखना चाहता। तो जब विभीषण की भूमिका में लोग आ जाएंगे तो फिर हारना स्वाभाविक है। और मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे विभीषणों के सहारे ही सत्ता प्राप्त करने का जो मन बना रखा है और जिस प्रकार का माहौल बना रखा है, जनता में वो चुनाव कभी जीत नहीं पाते। इस प्रकार की तोड़फोड़ कर कर, विभीषणों को एकत्रित कर कर वो चुनाव में विजय जरूर हो सकते हैं, लेकिन जनता के दिलों पर राज नहीं कर सकते, ऐसा मेरा मानना है।
तो भाई साहब चुनाव जो आगामी होगा उपचुनाव में कितना घिरने के लिए तैयार हैं आप? जहाँ तक है टिकट उन्हीं का फाइनल माना जा रहा है, किस तरह रणनीति बनाएंगे? क्या
भारतीय जनता पार्टी अपना चुनाव लड़ेगी, कांग्रेस अपना चुनाव लड़ेगी, लेकिन मैं आप सबको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि पूरी दम और पूरे उत्साह और पूरी उमंग के साथ हम ये चुनाव लड़ने वाले हैं। मैंने लोगों के तीन दिन से मैं लगभग करहाल में हूँ, मैंने लोगों के मन को टटोला है, मैंने लोगों से बात की है, लोगों के मन में भय जरूर है, लेकिन वो भय वोट में तब्दील नहीं होगा, वोट वो कांग्रेस को जाकर देने वाले हैं, ऐसा मेरा मानना है। और इस विजयपुर में हम जीत का वर्ण करेंगे। आप सब लोग जो कार्यकर्ता हैं पूरी ताकत के साथ, पूरी उत्साह के साथ इस चुनाव में लगेंगे और हम जीत हासिल करेंगे, विश्वास के साथ कह सकता हूँ।